हेलो फ्रेंड्स वेल्कम यौल इन तोडेज वीडियो फाइनली यूपीएसे ने दोस्तों CSF Assistant Commandment Executive Limited Departmental Competitive Examination 2020 का नौटिविकेशन जो है आज 4 दिसंबर 2019 को जो है रिलीज कर दिया है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को देखिए बहुत सारे लोग जो है confusion में हर बार रह नहीं गई है UPSC CSF AC LDC Examination 2020 UPSC Assistant Commandment की पोस्त के लिए दो एक्जाम करवाती है आपका एक होता है UPSC Direct Entry Examination जिसमें सभी की सभी जो है आपकी Central Armed Forces Participate करती है जिसमें आपका BASF, CRPF, CISF यह सभी जो है Direct Entry की Forces जितनी में हैं उनमें direct आप AC लगते हैं उनके तुरू ठीक है एक एक्जाम जो है Limited Departmental Competitive Exam भी UPSC Connect कराता है किसके लिए कराता है जी हां CISF के लिए कराता है सिरफ इसमें जो है वो सभी लोग Assistant Commandment Examination के लिए अप्लाई करते हैं जो CISF के अंदर सभी Inspector या Inspector की पोस्त पर वर्किंग है तो यह एक बिसिकली Departmental Exam है यह को Direct Entry Exam नहीं है जितने भी जर्नल स्टुडेंट एस्पिरेंट जो टैरी कर रहे हैं आपके लिए जो examination आएगा भी वो आएगा UPSC CAPF AC Exam 2020 जिसका notification जो है आपका April के अंदर आएगा इस एक्जाम में सिर्फ वही लोग eligible हैं जो सभी Inspector और Inspector है और सर्विंग है भी CISF के अंदर with some term and condition age and some other criteria विच विच व जो है वो आज आ चुका है इस form को last date जो है fill up करने की वह है आपकी 24 दिसंबर website में थोड़ी सी problem चल रही है UPSC की तो उसमें आपको खोल के भी नहीं दिखा सकता हूं लेकिन आपको date मैंने बता दिये 24 दिसंबर तक जो है form आप fill up कर पाएंगे ठीक है एक्जाम का जो date रहे total vacancies were 10 in 2019 CSF LDC examination this time they have increased the vacancy to 23 जो कि बहुत अच्छी बात है double से भी ज्यादा है और सबसे ज्यादा benefit जो होगा इसमें होगा journal candidates को 20 seats जो है journal की direct आई है वही से कि यहां पर कोई भी seat नहीं है ठीक है तो competition इस बार काफी अच्छा देखने को मिलेगा बहुत सारे लोग इस exam के लिए प्रिपेर करते है इन comparison to अगर आप CAPF AC की बात करेंगे तो कम लोग है इसके लिए प्रिपेर करते है ठीक आपके पास आपका एक परसनल आईडी होती है जो बैसिकली उसके तुरू आप लोगिन जो है इसमें करेंगे और फोमों भरके जो है अपना डेक्टर जनल से सफ को जो है 13 सीजो कॉंप्लेक्स में आपको जो है वेरिफिकेशन के लिए आपका जो फोम आपने भरा है उसकी हाट को भी पेजनी होती है उसके बाद जो है यह बाकि सब कुछ common details है मैं आपको जल्दी जल्दी बता देता हूं apply करने के लिए क्या आपको करना पड़ेगा upsc.gov.in पर जाएंगे वहां पर आप ठीक है उस पर आपको सारी की सारी details मिल देंगी वेबसाइट जो है आज उस सबी की सबी चीजे जो है आपकी CPF examination की तरह ही होती है इस paper में ठीक है वकेंसी मैं आपको बता दी है अब eligibility को जल्दी से देख लेते हैं candidate should have completed four years of regular service as on first January 2020 एक January 2020 को जो है आपकी sub inspector या inspector के rank के अंदर minimum service आपकी 4 साल की होनी चाहिए ठीक है और आपके records जो है वो clean होने चाहिए तब भी आप इस exam के लिए eligible है एज के अगर मैं बात करूँ तो 35 years के आपकी age एक अगस 2020 को नहीं होनी चाहिए ठीक है यानि इसका मतलब क्या है यू मस्ट नोट हैव बीन बोर नोट अर्लियं देन 2nd अगस्ट 1985 जैनी 2 अगस्ट 1985 अगर आपका पहले का date of birth है तो आप इसके लिए eligible नहीं है लेकिन यहाँ पर जो है कुछ छोट इसमें दी गई है इसके बाद इसमें NCC वग्यारा के बारे में आएगा तो इसमें आपका जो है desirable qualification बताया गया है personality test के अंदर आपको जो इसका benefit देखने के मिलेगा और बाकी सब normal चीजे हैं यह दोनों के दोनों PDF एक यह वाला PDF है जिसमें आपकी details बताए गई है दूसरा यह वाला आपका PDF ह यह दोनों हमारे telegram group के ओपर available रहेंगे आपके लिए वेबसाइट शायद अभी आज या कल में काम ना करें तो आप notification एटलीस वहां से जाके पढ़ सकते हैं उसके बाद हमारी android app study funda की वहां पे भी जो है हम दोनों PDF को upload कर देंगे download section free study material वहां पे आपको देखने को मिलेग ठीक है उसके बाद जो है इसके रिगार्डिंग सेम चीज़ें है फिजिकल जो आपका CAPF का जो जनरल direct entry exam होता है इसी के लिए वो सब कुछ सेम है फिजिकल सेम सब कुछ रिटन examination में थोड़ा सा यहां पर difference आपका आएगा यहां पर उसके बारे में थोड़ा से discuss अब बार कर लेते हैं जल्दी से जो CAPF का जो रिटन examination होता है उसमें दो papers होते है विसिकली ठीक है इसमें भी दो papers है लेकिन यहां पर थोड़ा सा difference है paper 1 और paper 2 में ठीक है आपका जो 75 कोशन जो है इसमें पॉलिटी जोगर फिस्टी साइंस एंविरमेंट मैथमेटिक्स एंड यह सब मिला के 75 कोशन आएंगे देट्सों नंबर के दो नंबर का एक कोशन ठीक है और 75 कोशन आपके professional skills के आएंगे this is the most important part because there is no study material available for this professional skill paper right now मतलब इसके लिए कोई भी material अवलेब कोई इंफर्मेशन आपको अगर इस एक्जामिनेशन के रिगार्डिंग चाहिए तो आप हमसे डिरेक्ट कर सकते हैं उसके पेपर टूस में आएगा ऐसे प्रेसे प्रेसाइज राइटिंग कोंप्रिहेंशन हडन मार्क्स का है दो गंटे का जो आपका यह पेपर होगा अगर है आपका तो आप हमसे डिरेक्ट कर सकते हैं इमेल के थुरू हमारी एंडुड आप के इंदर चैट को उप्शन है वहां से आप हमसे कॉंटेट कर सकते हैं और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो है आपका वोट्साइप का लिंक आपको मिल जागा वहां से भी अब गरे देए